दोस्तों आज हम बात करेंगे 130 किलोन्यूटन थ्रस्ट का इंजिन टेस्ट फैसिलिटी जो की भारत में खोली गई है उसको लेकर भारत में इंजिन्स बनाने का काम करती है GTRE जिनको इसका फुल फॉर्म नहीं पता मैं बता दू गास टर्बाइन रिसर्च स्टैबलिस्मेंट ये एक डियाडियो का ही एक विंग है जो इंजिन्स पे काम करती है आप लोगों ने जरूर्ड कावेरी इंजिन का नाम सुना ही रहेगा कावेरी इंजिन को बनाने का भी जो दिया गया था काम वो GTRE को ही दिया गया था और उस पास कोई टेस्ट फेसलिटी भी नहीं थी और फिर भी GTRE से बोला गया था कि कम से कम 81 किलो न्यूटन थ्रस्ट का इंजिन आपको बनाना पड़ेगा फिर भी जो कि GTRE ने काम किया और ये इंजिन उन्होंने बोला गया था कि यह हम तेजस मार्क वन में लगाएंगे पर ना ना कुछ था फिर भी GTRE ने बहुत काम किया और इंजिन बनाया बट वो इंजिन सिर्फ 74 किलो न्यूटन थ्रस्ट का पावर जेनरेट कर रहा था जो कि तेजस MK1 के लिए सफिशियंट नहीं था भारत ये समझ चुका है अभी कुछ दिनों में भारत की याद आई है मुझे करता हूं कि आप कोई भी चीज को आने का वेट क्यों करते हैं कि हमारे उपर कोई प्रॉबलम आएगी तो हम करेंगे अभी भारत जाकर जागा है और उसने दो प्रोजेक्ट्स पर बहुत जोर सोर से काम करना चालू किया है हां मानता हूं अभी में ये उनका सिरियसनेस दि करेंगे उनके लिए जो एक नया इंजिन बनाना जा रहा है जिसमें भारत ने टेक्नलोजी ऑफ ट्रांसफर का भी डिमांड किया है को डेवलप्मेंट करेगा वो किसी फॉरन पार्टनर के साथ प्लस उसमें भारत ने आई-पी राइट्स और एक्सपोर्ट राइट्स भी युके की युएसे की दो कंपनी हैं आफकी जगा अमेरिका की जनरल एलेक्रिक्स और पैट्रिंग विट्नी इन चारों से बात इतने देर में आप क्यों चालू किया है मेरा क्वेस्चन यह है पहली बात तो देखिए ड्राइक कावेरी इंजिन 74 किलोनीटन थ्रस्ट का पा दे आते हैं उनमें यह इतना सफिशेंट रहता है पावर इंजिन का आप उसमें लगा सकते थे लेकिन भारत ने कावेरी इंजिन को ही ड्रॉप कर दिया एकदम डेडेंड में डाल दिया है उसकी फंडिंग्स भी बहुत कम जाती है तो आप समझ के चलिए यह कौन सी सही ब जानते हैं पर फिर भी हम इंजिन बनाने के बाद हाई एल्टिटूड टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन के लिए या तो रश्या के पास जाते हैं या दूसरे किसी कंट्री के पास जाते हैं इंडिया अब एक्चुली फोकस कर रहा है मैं इस पर अप्रिशेट करता हूं अ सबस्यादा वो फोकस कर रहा है एमका के निव एंजिन पर जो कि हम केड़ बीएफ में भी लगाएंगे एमका में भी लगाएंगे एमके टू में एमका का प्लस आपके जो नए एरकाट्स बनेंगे उसमें तो ये एंजिन इंपोर्टेंट है देखिए दूसरे देश पर आ अब आपका इंजिन पर डिपेंडेंसी है किसी दूसरे देश की वो अपनी बात मनवाने के लिए कभी भी आपका हाथ मरोड़ सकता है ये आपको समझना पड़ेगा अभी फिलाल भारत गवर्मन जागी है ये मेरे लिए बहुत खुशी की बात है और आप लोगों के लिए कि बैंगलरू में 130 किलो न्यूटन थ्रस्ट का इंजिन का टेस्ट फेसलिटी फर जेट इंजिन खोला गया है लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है ये सिर्फ ग्राउंड टेस्ट फेसलिटी है वैसे इंजिन बनते टाइम काफी सारे टेस्ट होते हैं उसके उसमें से एक है घ्राउंट टेस्ट फेसलिटी जिसमें से 130 किलो न्यूटन तक के एंजिन को वहां पर घ्राउंड टेस्टिंग की आ जा सकता है और उसका डेटा किया जा सकता है कुछ इंप्रोवमेंट के लिए लेकिन फिर से वही हो जाता है कि हमें वापस से हाई अल्टिटूद और आपकी सर्टिफिकेशन के लिए और दूसरे टेस्ट के लिए हमें दूसरे देस पर निर्भर रहना पड़ेगा भी या तो वो रशिया है या फ्रांस है इन्ही दोनों जगा हम भेजते हैं अपने इंजिन्स को सर्टिफाई होने के लिए और हाई अल्टिटूड टेस्टिंग के लिए भारत को ये समझना पड़ेगा कि अगर आपको इंजिन में भी आत निर्भर बनना है जैसे हम एमका के लिए बोर रहे हैं तो इसमें भी आपको चाहिए रहेगा कि नियर फ्यूचर अगर आप खुद कही एक निया एंजिन डेवलप करते हैं तो आपके पास हर एक टेस्ट फैसलिटी होनी चाहिए A to Z टेस्ट फैसलिटी आपके पास होनी चाहिए आपके जो भी निरभरता है डिपेंडेंसी है किसी भी देश पर नहीं होनी चाहिए भारत को यह समझना पड़ेगा कि इंजिन एक बहुत क्रिटिकल रिक्वर्मेंट है भारत के लिए जिसमें आपको आत निरभर बनना ही पड़ेगा बसरते आप लोग बहुत देर से जागे हैं हमारा भारत लेकिन खुशी के बात है कम से कम जागे तो लेकिन अब चाहिए भारत को कि अपना इंफ्रास्ट्रक्चर पे खर्चा करे जो इंजिन बनने में हो कोर मेट्रियल में हो प्लस जो कोर डवलेपेंट वाला नया इंजिन का बात चल रहा है उस पर जल्द से जल्द काम होना चाहिए क्योंकि ये जितना डिले होता जाएगा आप भी डिले होते जाएंगे मेरे लिए मेरा कंट्री का सेक्यूरिटी सबसे प्रायर होता है बाद में मैं कुछ भी देखता हूँ मैं ना में किसी पार्टी को सपोर्ट करता हूँ ना में किसी को करता हूँ मेरे लिए मेरा डिफेंस इंपर्टेंट है देश सिक्यूर्ड है तो हम दिवाली मना सकते हैं मकर संक्रंती, होली, दिवाली सब मना सकते हैं नहीं है तो हम कुछ नहीं मना सकते हैं इसके लिए भारत को यह समझना पड़ेगा इंजीन एक बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करता है आपके आतनिरभर भारत का प्रोग्राम में आज आप जागे हैं अच्छी बात है पहले जाग जाते हैं आप लोग तो और भी अच्छी बात करेंगे जिसके द्वारा आप आतनिरभर बन सके और वो 130 किलोनुटन का जो आप थृस्ट का इंजन बनाना चाहते हैं या 110 किलोनुटन थृस्ट का इंजन बनाना चाहते हैं भारत में जोइंट कॉलोबरेशन में फॉरण OEM के साथ तो वो आप जल से जल करें कोई पार्ट भागते भागते देश की सुरक्षा आप रोखोड़ देते हैं मेरा प्रब्लम वो है अगर आप सही काम कर रहे हैं तो कोई आपको पर लाग उंगली उठाले आपको गलत नहीं साबित कर सकता है यह तो हमारा देश का है रीकवर्मेंट है हमारे आन फोर्स का रीकवर्मेंट है ओने इंजिन होना चाहिए हमारे पास अप खार मौना एक फुल में एलक्शन अजा जाते हैं तो आपहर के यह रोएग ही मानना है भारत को अभी मेन जरूरी है प्रॉपर ध्यान देना अपने इंफ्रास्ट्रक्चर पे सिर्फ यही एक टेस्ट फसलिटी पे हम नहीं रूपना चाहते हैं हाई एल्टेटिंग टेस्ट के लिए हमें राश्या पास जाना पड़ता है आपको दूसरे टेस्ट इंफ अब तक तो इतना ही था इस वीडियो में मिलता हूं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम भारत माता की जय